Hello dear fellas, you are listening to Fahad Khokhar the Fiverrologist again. Video editing के बारे में एक परसेप्शन ये पाया जाता है कि बहुत हाई कंपटीशन किस्म की निच है, मगर मेरा ये क्लेम है कि अगर आप अभी भी थोड़ी सी निटी ग्रिटी में इसके जाएं तो आप लोग को बहुत सी लो कंपटीशन किस्म की माइक्रो निचेस मिल सकती हैं जिसके अंदर आप अभी भी जा सकते हो और उसके अंदर जाकर आप लोग Video editing कर सकते हो। सो, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा वो कौन कौन से वेज हैं जिनके थ्रू आप लोग Video editing का काम आप लोग पकड़ सकते हो। चैनल पे अगर आप लोग नए हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करो। सो प्रीवियसली मैंने अपनी ये एक रिसर्च रिकॉर्ड करवाई थी जिसके अंदर सत्रह मैंने Video editing के कीवर्ड्स बताए थे एंड ट्रस्ट मी इनमें से अभी भी बहुत सारे कीवर्ड्स ऐसे हैं जो कि लो कंपटीशन मौजूद हैं और बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो कि मैं इसमें डिटेल में एक्सप्लेन नहीं कर सकूंगा, आपको शायद इसमें आकर मिलेगी। और ये भी एक वीडियो है जिसके अंदर आप लोगों को बताया गया कि वीडियो के अंदर सबटाइटल किस तरह से ऐड करने हैं और अगर आप लोगों को एक्सप्लेनर वीडियो के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मैंने top ten explainer video amazing softwares की भी लिस्ट यहाँ पर प्रोवाइड की हुई है। सो, मैं इन सब वीडियोस का लिंक्स आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप लोग इस वीडियो को देखने के बाद इनको भी जाकर जरूर देखिएगा। So let's just get started with our keywords. So पहला कीवर्ड जो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ वो है एक सब निच है शॉर्ट्स की जिसे हम कहते हैं मोटिवेशनल शॉर्ट्स। आप लोग देखिएगा कि बहुत से ऐसे जनरल जो है ना वाइट लेबल किस्म के शॉर्ट्स होते हैं जो कि कोई भी बंदा कहीं पर भी उनको यूज कर सकता है। आप लोग अगर Fiverr पर नए हैं तो आप लोगों को चाहिए इनमें से किसी एक गिग को आप बाय कर लीजिए और फिर उन्हीं वीडियोस के अंदर कुछ अपनी वीडियोस भी ऐड कीजिए और फिर वही जो पीएलआर कंटेंट है वो आप लोग बार-बार यहाँ पर बेचते रहिए। अगर आप लोग अपनी तरफ से भी खुद से मोटिवेशनल वीडियोस बना सकते हैं तो ये 600 वीडियोस का सेट, 800 वीडियोस का सेट अगर आप बनाने की हिम्मत रखते हैं तो आप लोग इसको बनाइए जरूर कीजिए। ऑब्वियसली ये अगर इस बंदे ने 600 वीडियोस अगर बनाई हैं तो ये हर दफा हर बंदे को ऑर्डर देते हुए कोई नई 600 वीडियोस नहीं बेच रहा, इसकी एक दफा की मेहनत है और उसके बाद वो उस स्टफ को बेचता ही जा रहा है। ठीक है, तो आप लोग ये कर सकते हो कि 800 इससे बाय की, 600 इससे बाय की, तो 8 जमा 6 अगर आप करके 1400 वीडियोस का अगर आप लोग गिग बना लेंगे तो शायद आप लोगों को ऑर्डर ज्यादा मिल जाएंगे। इसी तरह से मोटिवेशनल की तरह इंस्पायरिंग शॉर्ट्स की भी अगर आप देखो यहाँ पे तो देखिए आप सिर्फ और सिर्फ 1300 लोग हैं जो इसके अंदर काम कर रहे हैं। मेरा नॉर्मली अंदाजा होता है कि कम से कम 3000 से कम अगर आपकी चीज कोई है ना तो आप उसके अंदर लाजमी जा सकते हो। इसी तरह से मोटिवेशनल के साथ इंस्पायरिंग अगर आप वीडियो भी लिखो तो आप लोगों को बहुत ज्यादा इस पे आ, कम कंपटीशन मिलेगा। 290 आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ इसमें मिल रहा है। इसी तरह से ए आई हिस्ट्री शॉर्ट्स हैं, हिस्ट्री शॉर्ट्स अगर आप लोग ये बना सको, और इसमें ये चीज नहीं है कि आप लोगों ने कोई सेट्स बेचने, आप लोग ए आई हिस्ट्री शॉर्ट्स लोगों के टिकटॉक के लिए भी बना सकते हो, लोगों के यूट्यूब शॉर्ट्स के लिए भी आप लोग बना सकते हो, उनके इंस्टाग्राम के अकाउंट्स को भी एंगेज रखने के लिए आप कर सकते हो। लोगों ने बाकायदा ये वाला कीवर्ड यूज किया हुआ है, आप लोग भी करोगे तो मिलेगा। सिर्फ 826 people are selling this service at the moment. इसके बाद आप लोग देखिए स्टोरी बोर्ड की एक सर्विस होती है, स्टोरी बोर्ड की, स्टोरी बोर्ड एडिटिंग कह लें, जो भी आप इसको कह लीजिए, सिर्फ 1700 लोग इसके अंदर हैं। सरप्राइजिंगली इसके अंदर जो आपका बायर होगा ना, वो हमेशा एक फिल्म मेकर होगा, एक आपका क्या कहते हैं जो कि हॉलीवुड का प्रोड्यूसर या डायरेक्टर हो सकता है, बॉलीवुड का भी हो सकता है। उन लोगों को चाहिए होता है फिल्म, एक स्क्रिप्ट उसकी बन जाती है, उसको डेवलप करने से पहले आप लोग अगर आ, उनको विजुअलाइज करके उनकी फिल्म का कोई सीन अगर आप दिखा सको तो that is what story board is called. Story board बनाने के लिए बहुत सारे इंटरनेट के ऊपर software मौजूद हैं। ऑब्वियसली पहले काम पेन पेंसिल से लेकर होता था, बहुत सारे software इस चीज पे मौजूद हैं। अब अगर आप और ज्यादा फॉर्मल किस्म की Video Editing अगर आप करना चाहते हो तो आप लोग इस कीवर्ड को देखिएगा, वेडिंग एडिटिंग की बात, मगर ये पाकिस्तानी या इंडियन एडिटिंग की बात नहीं यहाँ पे हो रही, ये हम बात कर रहे हैं अंग्रेजों के Video Editing की। तो अगर आप लोग सिनेमैटिक किस्म की Video Editing कर सकते हैं, 4K के लिए कर सकते हैं, Premier Pro आपके पास है, आपको आता है, या कोई भी दूसरा software अच्छा आपको आता है, तो आप लोग जरूर कीजिए if you got this system, ठीक है। तो 3400 प्लस है, हाई कंपटीशन तो नहीं, मगर मैं इसको मॉडरेट किस्म का कंपटीशन जरूर कह सकता हूँ, ठीक है। आप लोग ये काम करके भी इंशाअल्लाह अजीज अच्छी Video Editing आप लोग कर सकते हो, ठीक है। ओके, इसके बाद एक चीज है सिनेमैटिक ट्रेलर, अगर आप बनाए तो सिनेमैटिक ट्रेलर, ये बिल्कुल ऐसी जैसे कुछ अरसा पहले तक जो आप देखते थे कि YouTube के इंट्रोज और आउटरोज की सर्विसेज हुआ करती थी, अभी भी है, I will let you know some of those keywords as well, but यहाँ पे आप देखो सिनेमैटिक ट्रेलर्स, जो लोग हैं जो आपसे स्टोरी बोर्ड की सर्विस करवाने आए या फिर आपसे सिनेमैटिक ट्रेलर की जो सर्विस करवाने आए हैं, वो आपसे स्टोरी बोर्ड बनवाने की भी सर्विस बाद में ले सकते हैं। तो एक फिल्म इंडस्ट्री को अगर आप टारगेट कर लो ना, तो उसके बाद बहुत सारे डिफरेंट काम है। Maybe that person could give you entire project of doing video editing of short movies, of long form movies, whatever you want. तो ये एक स्टार्टिंग पॉइंट हो सकता है इस तरह का सिनेमैटिक ट्रेलर अगर आप किसी के लिए बना सको। और सिनेमैटिक ट्रेलर जरूरी नहीं है कि किसी फिल्म के लिए ही हो, सिनेमैटिक ट्रेलर आपके किसी बिजनेस के लिए भी हो सकता है, किसी ना किसी ब्रांड के लिए, किसी एक प्रोडक्ट के लिए भी हो सकता है। सिनेमैटिक किस्म का अगर आप एडिटिंग आप कर सकते हो। इसके लिए आप लोगों को स्टॉक वीडियोस चाहिए होंगे, ट्रांजिशन अच्छी आपको यूज करनी आनी चाहिए, थोड़ी सी एस्थेटिक सेंस चाहिए इस चीज को काम करने के लिए। और इसके अलावा आप लोग बुक ट्रेलर अगर आप बनाओ, बुक ट्रेलर बहुत सारे दुनिया के अंदर जो राइटर्स हैं वो अपनी बुक लॉन्च करते हैं, उसके बाद उन लोगों को बुक ट्रेलर चाहिए होता है। बुक ट्रेलर क्या होता है, अपनी बुक को प्रमोट करने के लिए वो लोग सिनेमैटिक स्टाइल का बुक ट्रेलर बनवाया करते हैं। और अगर आप लोग सिनेमैटिक ट्रेलर और बुक ट्रेलर दोनों को एक साथ यूज करोगे तो वो आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद होगा। The probability of getting order will be increase. सिर्फ आठ लोग हैं इस फील्ड के अंदर। सो, इसके बाद हम नेक्स्ट जो है जिस चीज को देखते हैं वो है, आप लोग देखते हो कि एक बंदा बात कर रहा होता है और उसके पीछे आप कोई भी डिफरेंट वीडियो लगा लिया करते हो। वो आमतौर पे काम होता है ग्रीन स्क्रीन के थ्रू, ठीक है। ग्रीन स्क्रीन को यूज करके लोग बैकग्राउंड चेंज कर लिया करते हैं। हॉलीवुड के बहुत से वीएफएक्स इस तरह से करके होते हैं। ये वाली चीज, इस चीज को टेक्निकल टर्म में क्रोमा की कहते हैं या फिर क्रोमा की कहते हैं, ठीक है। आईएनजी लगा लो या क्रोमा की ही सिर्फ लगा लो या ग्रीन स्क्रीन इफेक्ट भी इस चीज को कहा जाता है। तो क्रोमा की की जो सर्विस है उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ 162 लोग इस वक्त मौजूद हैं जो कि ये सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं। It is very simple. Filmora और Camtasia जैसे software के ऊपर भी आप लोग ये काम कर सकते हो, अपने पीछे भी ग्रीन स्क्रीन लगाकर आप इसकी प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। इसी तरह से रोटोस्कोपिंग, रोटोस्कोपिंग, अब ये मुझे सामने कीवर्ड मुझे मेरी रिसर्च के दरमियान मिला। I do not precisely know what that actually means, but ये भी एक Video editing की ही फॉर्म है भाई, आप इस चीज को कर सकते हो, रोटोस्कोप एनिमेशन वगैरह का काम, ठीक है। इसी तरह से आप लोग वीएफएक्स इफेक्ट अगर देखें, VFX effects, VFX video effect, इसके ऊपर भी आप लोगों को 300 के करीब करीब मैक्सिमम आप लोगों को लोग मिलेंगे। नहीं, इसके ऊपर हमें ज्यादा हमें काम मिल रहा है। ओके, सो वीएफएक्स इफेक्ट के ऊपर ज्यादा है, बट अगर हम इसकी थोड़ी सी निटी ग्रिटी के अंदर अगर हम चले जाएं तो शायद हम लोगों को कम कंपटीशन मिले। जैसा कि सीजीआई इफेक्ट अगर मैं कर कर देखता हूं, शायद इसके ऊपर मुझे कम कंपटीशन मिले। यस, देखो सीजीआई इफेक्ट के ऊपर, सीजीआई कंपोजिटिंग के ऊपर मुझे 270 लोग मुझे मिल रहे हैं, ठीक है। अब काम वही है वीएफएक्स का, मगर लोग सीजीआई लिखकर भी तो सर्च करते होंगे ना, आप लोगों को उस तरह का काम मिल जाएगा। For that you need to be a pro, और जरूरी नहीं आप खुद काम करो यार, कोई स्किल्ड बंदा उससे साथ जोड़ लेना ना, उससे आप लोग काम करवा लेना। आपका तो मेजर काम है बिजनेस लेकर आना, तो उसके लिए it's a very good keyword. अच्छा, जो बिल्कुल बिगिनर लेवल की जो Video editing है उसके लिए मैं आपको बताऊं, जूम की जो एडिटर है, जूम का एडिटर, बहुत से लोग हैं जूम के ऊपर पॉडकास्ट करते हैं। मेरी भी इस चैनल के ऊपर साइड हसल के नाम पर जूम की एक पॉडकास्ट चलती है, तो उसकी एडिटिंग करने के लिए एडिटर चाहिए होता है। तो जूम का एडिटर सिर्फ और सिर्फ 398 लोग हैं जो कि काम कर रहे हैं, ठीक है। तो ये आप CapCut के अंदर भी कर सकते हो, Filmora, Camtasia, इस तरह के software के अंदर भी आप बेसिक लेवल की Video editing कर सकते हो जूम एडिटर बन के, ओके। इसके अलावा मैंने इसके ऊपर बहुत कॉम्प्रिहेंसिव वीडियो ऑलरेडी रिकॉर्ड की हुई है, डिस्क्रिप्शन मौजूद है इंग्लिश सबटाइटल के बारे में। इंग्लिश सबटाइटल अगर आप लगा सको किसी वीडियो के अंदर तो 1900 लोग हैं चीज का काम करने वाले भाई, ठीक है। वीडियो का सबटाइटल मतलब लोग बात कर रहे होते हैं और नीचे इस तरह से इंग्लिश लिखी आ रही होती है, दैट इज इंग्लिश सबटाइटल। और अगर आप किसी दूसरी लैंग्वेज को समझते हो, फ्रेंच, रशियन, जर्मन, इसको समझते हो, तो आप लोगों का कंपटीशन और भी इस चीज को लेकर कम हो सकता है भाई, ठीक है। तो इस चीज को अंडरमाइन मत करो। इसी तरह से इससे रिलेटेड एक और कीवर्ड है, पता नहीं लो कंपटीशन होगा कि नहीं, लेकिन आपको जब आप सबटाइटल का गिग बनाओ तो उसके साथ क्लोज्ड कैप्शन का कीवर्ड लाजमी लाजमी यूज करना। सो देखो क्लोज्ड कैप्शन के ऊपर भी 231 सर्विसेज अवेलेबल हैं, तो आप लोगों ने गिग बनाना है क्लोज कैप्शन और आप लोगों का सब टाइटल का, इंग्लिश सब टाइटल का। और लैंग्वेज को समझना कोई इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है भाई। आप लोग अब तो वीडियो को टेक्स्ट में भी कन्वर्ट कर सकते हो, उसको करेक्शन करवा के भी आप लोग काम कर सकते हो। If you could understand any other language तो आप उसके अंदर भी जरूर जरूर काम कीजिएगा। अच्छा, अब एक बंदा कोई कहता है ना मुझे Premier Pro होता है, ना मुझे भाई कोई दूसरा software आता है, तो कैनवा की वीडियो बनाने की भी जो है ना सर्विस मौजूद है। कैनवा के ऊपर वीडियो बनाने के लिए 329 लोग मौजूद हैं and I didn't come up with this keyword on my own. लो, लोगों ने कैनवा वीडियो का कीवर्ड यूज किया हुआ है भाई, Canva video, Canva video using Canva. तो 398 लोग हैं भाई, बने बनाए टेम्पलेट है, उसके अंदर से आपने चीज को निकालना है, सिंपल इज दैट। अभी अगर हम बात करें ना कि हम स्पेसिफिकली, जैसे मैंने कैनवा एक ब्रांड नेम है उसका मैंने नाम लिया, तो ऐसी अगर मैं किसी स्पेसिफिक software का नाम लिखकर सर्च करूं, for example Camtasia, Camtasia studio, Camtasia जो भी आप इसको बोलो, उसकी एडिटिंग के लिए सिर्फ 111 लोग हैं भाई काम करने वाले, तो ये बहुत ही लो कंपटीशन किस्म का कीवर्ड है। इसी तरह से आप लोग देखो Premier Pro को अगर मैं चेक करूं तो Premier Pro पे स्पेसिफिकली कोई बंदा एक्सपर्ट ढूंढ रहा है, सिर्फ 1200 लोग इसके अंदर अवेलेबल है। कैसे भाई ये हाई कॉम्पिटिशन है मुझे बताओ। ओके, इसी तरह से फाइनल कट प्रो जो है वो आ, आप देखते हो आ, उसके अंदर 46 सिर्फ और सिर्फ लोग हैं। लेकिन अब आपने क्या करना है, कोई भी एक स्पेसिफिक आप गिग बनाओ, उसके अंदर अगर आप किसी जगह पे final cut pro, Camtasia studio या Premier Pro का कीवर्ड इनकलकेट कर सकते हो तो जरूर करो, ठीक है। यानी Video editing का कीवर्ड भी है मगर उसके साथ फाइनल कट प्रो का भी आप लोग यूज करो, या एप्पल मोशन को भी आप यूज करके अंदर देख सकते हो, ठीक है। सो इससे ही होता है मल्टीपल कीवर्ड यूज करने से आप लोगों को ऑर्डर मिलने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा हो जाती है। सिर्फ एक कीवर्ड को लेकर आप बिल्कुल भी काम मत करो। अच्छा, वीडियो की बात हो रही है, आफ्टर इफेक्ट्स की अगर मैं बात करूं तो आफ्टर इफेक्ट्स के अंदर भी आप देखोगे, although it is not directly interlinked with the video but eventually animation create करने के लिए आफ्टर इफेक्ट्स यूज होता है। 2000 लोग हैं भाई सिर्फ आफ्टर इफेक्ट्स की सर्विसेज देने वाले। इसी तरह से I don't know if this will be in low competition, Cinema 4D software है हमारा, इसके ऊपर हम देखते हैं सिनेमा 4D के ऊपर लो कंपटीशन है, हाई कंपटीशन है। सिनेमा 4D पे 545 भाई लो, मैं कहता हूँ कोई कंपटीशन है ही नहीं, ठीक है। सिनेमा 4D के ऊपर भी कितना लो कंपटीशन है। अच्छा, इसी तरह से एक software है Sony Vegas, अगर आप इसके ऊपर काम करो, Sony Vegas प्रो के ऊपर भी 300 लोग हैं, कोई कंपटीशन नहीं है और लोगों ने यूज किया हुआ है भाई ये keyword. I am not doing it on my own, ठीक है। तो ये बात है, Sony Vegas प्रो है। अच्छा, इसी तरह से मैं आपको बहुत ही बड़ा software है CapCut, आप सब लोगों का फेवरेट, ठीक है, CapCut Video Editing, आप इसको चेक करो इस कीवर्ड को, इसके ऊपर भी लो कंपटीशन 1500 है भाई, कुछ भी नहीं है। तो अगर CapCut वाला एक बंदा आपके पास आ गया, वो टिकटॉकर हो सकता है, इंस्टाग्रामर हो सकता है, यूट्यूब वीडियो शॉर्ट्स हो सकता है। अब आप बनाओ I will do AI history shorts doing CapCut, ठीक है। आप इस तरह से करके बनाओ ना तो आपको 2-3 कीवर्ड से इंशाअल्लाह अजीज बिजनेस आप लोगों को आएगा। अच्छा, एक और software है DaVinci Resolve, DaVinci Resolve बहुत हैवी software है और प्रोफेशनल यूज करते हैं। 212 सिर्फ और सिर्फ इसके अंदर है भाई। और देखो लोग कर रहे हैं DaVinci Resolve का कीवर्ड यूज किया और इनको ऑर्डर आए हुए हैं बाईस, एक सौ निन्यानवे, चौदह, एक सौ नौ, देख रहे हो भाई। तो ये चीजें हैं भाई, इस तरह की बात नहीं है कि इंटरनेट के ऊपर आप लोगों को काम नहीं मिलता। बात सिर्फ ये है हम लोगों की सिर्फ और सिर्फ काम चोरी है और सिर्फ और सिर्फ हम लोग रिसर्च करना नहीं चाहते। सो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए और नीचे कमेंट्स में मुझे जरूर बताइए कि मेरी नेक्स्ट वीडियो किस निश के रिसर्च के ऊपर होनी चाहिए। This is Fahad Aslam Khokhar, do take good care of yourself. अल्लाह हाफिज़।